Hello student, welcome to our channel Mohsin Explain GSEB Made Easy. In this video, we are going to discuss Distinguish Between of Chapter 12 Indian Democracy, Standard 9th. So now इस क्वेश्चन में हम लोग दो पार्टीज के बारे में फ़र्क जानने वाले हैं, जो है नेशनल पार्टीज़ और रीजनल पार्टीज़। इसके नाम से ही आप अंदाज़ा लगा सकते हैं, नेशनल पार्टीज़ वो पार्टी होती हैं जो पूरे राष्ट्र पे काम, काम करती हैं, जैसे पूरे इंडिया, और जो रीजनल पार्टीज़ होती हैं वो राज्य पे काम करती हैं, जैसे गुजरात, सिर्फ महाराष्ट्र पे ये पार्टीज़ आपको इलेक्शन लड़ने को मिलेंगी। चलिए अब हम लोग थोड़ा सा फ़र्क जानते हैं। Number one, the Election Commission recognise these political parties which have secured minimum 4% of vote in at at least 4 state in the preceding election. अब जो Election Commission सबसे पहले रीजनल पार्टी और पॉलिटिकल पार्टी को पहचान देता है, और उनकी क्राइटेरिया क्या है, नेशनल पार्टीज, अगर किसी भी पार्टी को नेशनल पार्टी में अगर बनना है तो उसको कम से कम जो इलेक्शन चल रहा है, जैसे लोकसभा का इलेक्शन चल रहा है, उसमें कम से कम 4 राज्यों में मिलकर 4% से ज़्यादा वोट हासिल करने हैं, यानी चारों राज्यों में 4-4% वोट हासिल करने हैं कम से कम, तब उन्हें नेशनल पार्टी का दर्जा दिया जाएगा। These party have mass base in a large number of state and take part in the politics. अब ये जो पार्टी होती है इनका बहुत बड़ा नेटवर्क होता है, बहुत सारे लोग होते हैं और बहुत ही ज़्यादा राज्यों में ये इलेक्शन एक साथ लड़ते हैं, जैसे बीजेपी हो गई, कांग्रेस हो गई। Then अब आ जाते हैं हम रीजनल पार्टीज। रीजनल पार्टीज में भी सेम प्रोसीजर होता है, इनको भी 4% वोट जमा करने पड़ते हैं, पर लेकिन ये एक राज्य तक सीमित हैं। अगर वो एक राज्य में इलेक्शन कर रहे हैं, अगर इन्हें रीजनल पार्टी का अगर इन्हें रिकग्नाइजेशन चाहिए तो कम से कम वो राज्य के अंदर, वो स्टेट के अंदर कम से कम 4% से ज़्यादा वोट इनको जमा करने होंगे। अब these party have mass base in at least one state and take part in the political at the state level. अब इन पार्टी के भी बहुत सारे मेंबर होते हैं, ये भी पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व हो सकते हैं, लेकिन सिर्फ स्टेट लेवल पे, ना कि इंडिया लेवल पे। Number third, their ideology is broad based and deal with the national issue. अब ये जो नेशनल पार्टीज़ की जो आ, सोच होती है वो पूरे राष्ट्र को लेकर होती है, राष्ट्र हित के लेकर होती है, और देश की जो भी समस्याएं हैं और जो भी प्रॉब्लम्स हैं उनको सॉल्व करती है। लेकिन regional parties, the ideology is narrow base, जैसा एरिया, जैसे ये राज्य बेस पे होते हैं, स्टेट के बेस पे होते हैं, तो सिर्फ इनकी जो प्रॉब्लम्स होती हैं ये अपने स्टेट की प्रॉब्लम्स सॉल्व करते हैं। अब नंबर फोर्थ, कुछ हम नेशनल पार्टीज़ के बारे में जानते हैं, जैसे Indian National Congress, Bharatiya Janata Party, CPI, CPIM, BSP, NCP, ये कुछ राष्ट्र जिनको पूरे देश में Election Commission ने रिकॉग्नाइज कर, करा हुआ है। ये पूरे देश के में जो लोकसभा के इलेक्शन होते हैं वहाँ पे ये लड़ सकते हैं। Number fourth, DMK, ए आई ए डी, अब हम लोग जानते हैं रीजनल पार्टीज जो है D M K, A I A D M K, Akali Dal, Telugu Desam party, R J D, J D U, Samajwadi party, A G D, National Conference, Shiv Sena are the sum of the regional party. ये ऐसी पार्टी हैं जो सिर्फ राष्ट्र पे, सॉरी राज्य पे इलेक्शन लड़ते हैं। जैसे शिवसेना हमारी महाराष्ट्र की है, आरजेडी, जेडीयू बिहार की है, तेलुगु देशम पार्टी ये तमिलनाडु में सिर्फ लड़ती है, समाजवादी पार्टी ये सिर्फ उत्तर प्रदेश में लड़ती है, डीएमके ये सिर्फ वेस्ट बंगाल में इलेक्शन लड़ती है। तो इस तरीके से अभी यहाँ पे हमने समझा कि क्या फ़र्क है नेशनल पार्टीज़ और रीजनल पार्टीज़ में। नेशनल पार्टीज़ और रीजनल पार्टीज़ का अगर इनको फॉर्म करना है तो उनको क्या क्राइटेरिया पार पास करना होगा, तब जाके इनको पहचान मिलेगी कि ये नेशनल या रीजनल पे इलेक्शन लड़ सकते हैं। So this question ends over here. So if anyone having any doubt, कोई भी क्वेरी है वो मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। Thank you very much.